दोस्तों, आम आदमी की सुरक्षा और उसकी ज़िम्मेदारी तो बहुत दूर की बात है। आज वक्त ऐसा आ गया कि पुलिस महकमा भी सुरक्षित नहीं है। पुलिस के अंदर मौजूद लेडी कांस्टेबल, लेडी SHO भी सुरक्षित नहीं है। उनकी कोई नहीं सुनता, पुलिस वाले स्वयं भी नहीं सुनते। ऐसा क्या हो गया कि मैं इन बातों को बोल रहा हूँ बिना कुछ समझे, बिना कुछ सोचे। दोस्तों, आज इसी कहानी, इसी घटना के बारे में चर्चा करेंगे जो राजस्थान के चूरू ज़िले में स्थित एक कस्बा है साहवा। साहवा की SHO हैं अलका बिश्नोई, जिनके साथ ये घटना घटित हुई और अचंभित करने वाली घटना है जिस पर आप भी विश्वास नहीं करेंगे। नमस्कार, मैं हूं किशोर कुमार शर्मा और आप देख रहे हैं media 4x4। दोस्तों, राइट साइड के अंदर रेड कलर का बेल आइकन है, उसे दबाएं और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि media 4x4 चहूँ और फैले, सभी लोग देख पाएँ, शेयर भी करें और वीडियो को देखकर वीडियो को देखकर कमेंट भी ज़रूर करें। दोस्तों, अब आते हैं मुद्दे के ऊपर। बात है 2 अक्टूबर शाम के 6 से 7 बजे के बीच की, जैसा हमें ज्ञात है। साहवा की SHO अलका बिश्नोई साहवा के बस स्टैंड पर हुई जेवरात चोरी मामले के अंदर हरियाणा में दबिश देने गई थी। जो चोर हैं वो भादरा से होते हुए हरियाणा की तरफ गए थे और उन्हीं को ढूंढने या उन्हें उनसे दबिश देने वहां गई हुई थी। और उस मामले को क्लियर करके अलका बिश्नोई वापिस भादरा के रास्ते ही आ रही थी। भादरा से ठीक बाहर निकलते वक्त एक होटल आता है और वहाँ पर शाम के समय, क्योंकि चलते चलते काफ़ी टाइम हो गया था, शाम के समय अलका बिश्नोई और उनके साथी कांस्टेबल, जो दो कांस्टेबल साथ में मौजूद थे, वो एक होटल पर रुकते हैं और उस होटल पर चाय पीने के लिए बैठ जाते हैं या चाय गाड़ी के अंदर मंगवाते हैं। दोस्तों, इतनी ही देर में पीछे से एक सफ़ेद रंग की कार आती है और उसमें दो गैंगस्टर उतरते हैं बाहर और अलका बिश्नोई को डराते धमकाते हैं, गाली गलौज करते हैं। जो राजस्थान के अंदर भुंडी गाली बोलते हैं ना जिसे, वो गालियां वो निकालते हैं और पुलिस महकमा कुछ नहीं कर पाता। वो वहाँ से फरार हो जाते हैं और जो लेडी SHO, जो साहवा की मौजूदा SHO हैं अलका बिश्नोई, वो कॉल लगाती है भादरा थाने के अंदर, लेकिन उनका कॉल अटेंड नहीं किया जाता। फिर कॉल लगाती हैं भादरा के SHO को, तो वो भी कॉल अटेंड नहीं करते। काफ़ी कोशिश करने के बाद हार थक कर अलका बिश्नोई पहुंच जाती है भादरा के थाने के अंदर। वो रिपोर्ट लिखाने के लिए बैठती है, लेकिन उन्हें मना कर दिया जाता है कि वो रिपोर्ट नहीं लिख पाएंगे। करीब रात के 10 बजे तक कोशिश करने के बाद अलका बिश्नोई की रिपोर्ट दर्ज की गई। काफ़ी समय बीत गया और दोस्तों ये मामला उजागर हो गया मीडिया के अंदर और पता चला हनुमानगढ़ एसपी को, तो जो हनुमान बिश्नोई है भादरा के SHO, उनको लाइन हाजिर कर दिया। बड़ी कार्रवाई हनुमानगढ़ एसपी ने की, क्योंकि ये महकमा ही अपने साथियों की सुरक्षा मुहैया नहीं करवा सकता तो वो आम जनता की सुरक्षा कैसे कर पाएंगे। ज़्यादा पूछताछ के अंदर पता चलता है जो वहाँ पर नरेश नाम के एचसी मौजूद होते हैं, वो कहते हैं कि जो अलका बिश्नोई के साथ मुकेश नाम के जो कांस्टेबल थे उन्होंने 10 बजे कॉल किया था, लेकिन जो SHO साहब हैं हनुमान बिश्नोई साहब, वो रिपोर्ट लिखने से मना कर देते हैं और वहाँ मौके पर जाने से भी मना कर देते हैं। 10 बजे उन्हें पता चल गया था, लेकिन मौके पर जाने की वो कोशिश नहीं करते हैं। अंदेशा सीधा सा लगाया जा रहा है दोस्तों आम लोगों द्वारा कि उन अपराधियों के साथ कुछ ना कुछ गठबंधन इस थाने का रहा होगा या कोई और भी कारण है जो जांच का विषय है। पुलिस महकमा इस कांड के बारे में, इस घटना के बारे में जांच जरूर करेंगे। दोस्तों ये घटना आम लोगों के अंदर एक डर की भावना पैदा करता है कि आज पुलिस महकमा भी सुरक्षित नहीं तो आम आदमी की सुरक्षा कौन मुहैया करवाएगा, कौन करेगा सुरक्षा, क्योंकि आम जनता की सुरक्षा पुलिस के हाथों में है। यहाँ पर मिलिट्री, आर्मी या एयरफोर्स, नेवी नहीं आती। यहाँ पर मौजूद राजस्थान पुलिस है, वो ही आम जनता की सुरक्षा को निश्चित करती है। और दोस्तों कुछ ऐसा हो जाए कि जो इनके अधिकारी हैं उनकी सुरक्षा ही इनसे नहीं हो पाए तो दोस्तों सवाल सवालिया निशान खड़े होना आम सी बात है। दोस्तों आज की जानकारी देना मेरा सीधा सा मकसद यही है कि आप तक सही जानकारी पहुंच पाए। मेरा कोई मकसद नहीं कि मैं किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाऊं या किसी के नाम को धूमिल करने की कोशिश करूं। दोस्तों आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि आम जनता तक ये पहुंच सके, आम लोगों तक पहुंच सके, ताकि आप अपनी सुरक्षा को सुनिश्चित कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।